Welcome back. आज के इस ट्यूटोरियल में हम सात excel के बेसिक Formulas कवर करेंगे। फर्स्ट है सम इन excel, मतलब कि सम फार्मूला। ये नंबर जो है वैल्यूज है जिसका मुझे सम करना है। वैसे तो इसका शॉर्टकट है ऑटो सम, जिसे हम कहते हैं अल्ट इज इक्वल टू। अगर आप ये कीबोर्ड से प्रेस करते हैं तो जो भी आपकी न्यूमरिक वैल्यू होंगी उसका सम जो सेल में आप ये जो फार्मूला अप्लाई करेंगे वहां पर ये सम आपको मिल जाएगा। दूसरा इसका तरीका होता है, आप जो है यहाँ पर मैनुअली टाइप कर सकते हैं इज इक्वल टू सम, उसके बाद ब्रैकेट ओपन, उसके बाद जो वैल्यू आपको सिलेक्ट करना है, जिनका आपको टोटल करना है, वो वैल्यूज को आप सिलेक्ट कर लीजिए, ब्रैकेट को क्लोज करके इंटर प्रेस कीजिए। तो ये है सम फार्मूला। सेकेंड है मैक्स फार्मूला। मैक्स मतलब मैक्सिमम, उसका शॉर्ट फॉर्म यहाँ यूज किया गया है। ये फार्मूला यूज किया जाता है जैसे कि आपके पास जो भी वैल्यूज हो, न्यूमरिक वैल्यूज, उसमें से मैक्सिमम वैल्यू कौन सी है वो फाइंड आउट करने के लिए ये फंक्शन यूज किया जाता है। मतलब शॉर्ट में हम ये भी कह सकते हैं कि ये फार्मूला जो है आपके दिए गए स्पेसिफाइड डेटा में से सबसे मैक्सिमम जो वैल्यू होती है उसको एज ए रिजल्ट आपको ये देता है। ये किस तरह से अप्लाई करते हैं, जैसे कि अभी यहाँ पर ये मेरे पास एक नंबर सेट है, मतलब डेटा सेट है। यहाँ पर मुझे ये फाइंड आउट करना है कि इसमें से सबसे मैक्सिमम, सबसे बड़ी जो वैल्यू है वो कौन सी है। तो उसके लिए ये फंक्शन अप्लाई करेंगे कुछ इस तरह, इज इक्वल टू मैक्स, उसके बाद ये यहाँ पर जो है पूरा जो हमारा डेटा सेट है न्यूमरिक वैल्यू का, उसको हम सिलेक्ट कर लेंगे, ब्रैकेट को क्लोज करेंगे और इंटर प्रेस करेंगे। तो यहाँ देख लीजिए ये 876 ये जो वैल्यू है ये सबसे बड़ी है, मतलब मैक्सिमम जो वैल्यू है वो ये वैल्यू है इस डेटा सेट में। तो इस तरह से मैक्स फार्मूला काम करता है। थर्ड है मीन फार्मूला। मीन फार्मूला, यहाँ मीन मतलब मिनिमम, उसका ये शॉर्ट फॉर्म यहाँ यूज किया गया है। मतलब दिए गए डेटाबेस में से सबसे मिनिमम वैल्यू, मतलब सबसे छोटी वैल्यू कौन सी है, ये फाइंड आउट करने के लिए ये फार्मूला यूज किया जाता है। ये फार्मूला कुछ इस तरह से यूज कर सकते हैं आप, जैसा कि इज इक्वल टू, जैसा यहाँ, यहाँ पर ये जो है ये फंक्शन मैं अप्लाई करूंगा, इज इक्वल टू मीन, उसके बाद में हम जो है यहाँ पर ओपन ब्रैकेट करेंगे, नंबर वन, नंबर टू, इस तरह से जितनी भी वैल्यू आपको यहाँ अप्लाई करना है, जिसमें से ये फाइंड आउट करना है, उसको सिलेक्ट कर लेना है इस तरह से। उसके बाद ब्रैकेट को क्लोज करके इंटर प्रेस करना है। तो ये देख लीजिए यहाँ पे जो रिजल्ट आया है ये आया है वन टू थ्री, मतलब कि ये डेटाबेस में से सबसे जो छोटी वैल्यू है वो ये वैल्यू है। तो इस तरह से मीन फार्मूला काम करता है।
नेक्स्ट है एवरेज। एवरेज मतलब यहाँ पर जो दी गई वैल्यूज है न्यूमरिक वैल्यू, उसका एवरेज कैलकुलेट करने के लिए एवरेज फंक्शन यूज किया जाता है। वैसे अगर जनरली हम इसका कैलकुलेशन कुछ इस तरह से करते हैं, जैसे कि अभी सबसे पहले तो हम ये वैल्यूज कितनी है, टोटल सात वैल्यूज है, राइट। पहले इसका जो है आ, मतलब यहाँ पर जो है सम कर लिया जाता है, मतलब जो तरीका है इसका एवरेज का वो कुछ इस तरह से है, ब्रैकेट को क्लोज करके डिवाइडेड बाय सेवन, कुछ इस तरह से ये मतलब एवरेज कैलकुलेट किया जाता है। लेकिन यहाँ पर जो है इतनी मेहनत करने की जरूरत नहीं है excel में। यहाँ पर आप जो है एक सिंपल फॉर्मूले से ये एवरेज कैलकुलेट कर सकते हैं। उसके लिए आपको करना क्या है, यहाँ पर जैसे कि मैं अप्लाई कर रहा हूं एवरेज, उसके बाद ये नंबर सिलेक्ट कर लीजिए जिसका आपको एवरेज कैलकुलेट करना है, ब्रैकेट को क्लोज करके इंटर प्रेस कीजिए। देख लीजिए दोनों वैल्यूज सेम है, लेकिन यहाँ पर जो है टाइम ज्यादा लगा और यहाँ पर टाइम कम लगा इसके मुकाबले। तो इस तरह से एवरेज फंक्शन काम करता है। नेक्स्ट है count formula. Count count formula करता यह है कि जो भी आपका डेटा सेट है उस वो कितनी एंट्रीज है, नंबर ऑफ एंट्रीज काउंट करता है। लेकिन काउंट फंक्शन और एक काम करता है कि ये जो है सिर्फ जो न्यूमरिक वैल्यू होता है उसी को काउंट करता है। फॉर एग्जांपल जैसे कि अभी ये सेल में यहां पर करते हैं, ये सेल में जो है हम ये काउंट फंक्शन अप्लाई करेंगे। Count is equal to count bracket open, value one value two, इस तरह से जितना भी वैल्यू आपको चाहिए वो सिलेक्ट कर लीजिए, ब्रैकेट को क्लोज करके इंटर प्रेस कीजिए। कितना ये सात काउंट यहाँ बता रहा है, लेकिन अगर मैं ये वैल्यू में से कोई एक वैल्यू को अगर चेंज कर देता हूं, सपोज जैसे कि अभी ये सात वैल्यूज है, इसमें से ये फर्स्ट वाली वैल्यूज को जो है मैं चेंज कर देता हूं, इसका टाइप मतलब नंबर से जो है इसको टेक्स्ट में कन्वर्ट कर देता हूं, तो ये देख लीजिए इसका काउंट कम हो गया। मतलब अभी ये फॉर्मूला जो काम कर रहा है ये सिर्फ सिक्स वैल्यू को काउंट कर रहा है, ये मार्क्स को ये काउंट नहीं कर रहा है। तो इस तरह से काउंट फंक्शन काम करता है। काउंट ए फंक्शन, जैसे कि हमने इसके पहले देखा काउंट फंक्शन, काउंट फंक्शन जो है वो सिर्फ न्यूमरिक वैल्यू को काउंट करता है, लेकिन अगर आपके डेटा सेट में जो है मिक्सचर डेटा है, मतलब कि उसमें कुछ अल्फा न्यूमरिक जो है वैल्यूज हो, तो वहां पर काउंट फंक्शन काम नहीं करेगा, राइट। तो उसके लिए excel में काउंट ए फंक्शन है, मतलब कि काउंट ए फंक्शन जो है अल्फा न्यूमरिक जो भी वैल्यूज होंगी वो दोनों वैल्यू को, सभी टाइप की वैल्यूज को काउंट करता है। देख लीजिए यहां पर।
Count A bracket open is equal to count A bracket open. उसके बाद ये वैल्यूज हमने सिलेक्ट कर ली, राइट, ब्रैकेट को क्लोज करके इंटर प्रेस किया। ये देख लीजिए टोटल एट वैल्यूज है ये, राइट। अभी यहीं पर ही अगर मैं ये काउंट फंक्शन में से अगर ए को निकाल लेता हूं, जैसे कि काउंट फंक्शन की मैं बात कर रहा हूं, काउंट ए में से ए निकाल लेता हूं लास्ट का, तो ये देख लीजिए ये वैल्यू जो है सिक्स हो जाएंगी, राइट। तो इस तरह से काउंट ए ये फंक्शन काम करता है। नेक्स्ट है नाउ फंक्शन। नाउ फंक्शन जो है ये एक डेट फंक्शन है। ये फंक्शन जो है करंट डेट और करंट टाइम ये आपके डेटाबेस में मतलब आपके excel शीट में इंसर्ट करने के लिए यूज किया जाता है। तो ये फंक्शन कुछ इस तरह से यूज किया जाता है। ये देख लीजिए यहां पर ये अप्लाई करते हैं इज इक्वल टू नाउ. इसमें और कोई आर्गुमेंट नहीं होते, सिर्फ आपको नाउ टाइप करना है, ब्रैकेट ओपन ब्रैकेट क्लोज और इंटर प्रेस करना है। तो ये देख लीजिए यहां पर जो है डेट आ रहा है और उसके बाद जो है अभी का करंट टाइम भी आ रहा है। अभी इसको जो है तो अभी ये कस्टम टाइम है, कस्टम टाइम और डेट है, इसको थोड़ा सा इसका फॉर्मेट भी चेंज कर लेते हैं, लॉन्ग डेट। ये देख लीजिए यहाँ पर जो है डेट आ गई है, मतलब अभी इसमें से टाइम निकल चुका है। और एक इसमें हम चेंजेस कर सकते हैं, जैसे कि फॉर्मेट सेल में जाके डेट के अंदर में जो होता है फॉर्मेट, उस तरह से भी इसको ये कर सकते हैं, राइट। लेकिन नाउ ये फंक्शन जो है मतलब कि डेट, करंट डेट और टाइम इंसर्ट करने के लिए यूज किया जाता है। और लास्ट वाला है लेन फंक्शन। लेन मतलब लेंथ का शॉर्ट फॉर्म यहां यूज किया गया है। लेंथ जो है मतलब कि लेन फंक्शन जो है दिए गए कंटेंट मतलब सेल में जो कंटेंट है, जो डेटा है, उसकी लेंथ काउंट करने के लिए ये फंक्शन यूज किया जाता है। तो जैसा कि ये फंक्शन कुछ इस तरह से यूज किया जाता है, is equal to len bracket open, उसके बाद जो भी आपका टेक्स्ट है उसको आप सिलेक्ट कर लीजिए, ब्रैकेट क्लोज करके इंटर प्रेस कीजिए। ये देख लीजिए यहां पर जो है ये टेक, आ, मतलब ये सेल में टोटल तीन टेक्स्ट मतलब कि तीन वैल्यू है, मतलब हम यहां पर ये बोल सकते हैं तीन कैरेक्टर है, राइट। और ये जो है अब ये फंक्शन को हम नीचे तक ड्रैग कर लेते हैं। ये देख लीजिए यहाँ पर जो है फाइव है, इसमें वैल्यूज, इसकी जो ये सेल की जो लेंथ है वो फाइव है, इसकी, इसकी भी फाइव है और ये सेल की सेवनटीन है। तो इस तरह से लेन ये फंक्शन काम करता है।